तो इसमें मैंने इसके टाइट्स बता हैं वस्तू के कितने तरह की उतली है और अगर आप मेरे चैनल पर फ्रस्ट रहे हैं तो प्लीज उसको सब्सक्राइब कर दीजिए और बैर आइकन को प्रेस करके और वाले नाटिफिकेशन को आउन कर दीजिए जिससे मेरी आने वाले ह आपको सबसे पहले मिल सके और आप इस वीडियो को पूरे देखिए तो फ्रेंट स्टार्ट करते हैं उबहुकता वस्तू जो होती है यह वे वस्तू होती है जो मानवे अवशक्ताव को प्रत्यक शुरूप से संतुस्ट करती हैं इनका प्रयोग अन्य वस्तू वेपादन क प्रत्यक प्रत्यक शुरूप से संतुस्टी करती है जो हमारी रोजमारा की चीज़े हैं जिनों के बिना हमारा गुजारा नहीं है इसमें आजाएगा खाना जो हमारी नैसेसरी है फूड और पॉनि नेक्स है टिकाव वस्तू है यह वैवस्तू है जिनका उप्योग कई वर्षों तक किया जा सकता है तता इसका सापेक्ष मूले भी अधिक होता है जिससे टीवी, कार, स्कूटर, वाशिंग मशीन, एक्सेटर टिकाव वस्ते वह होती है जो लंबे टाइम तक चलती है और उनकी जो वस्तू है जिनका उप्योग एक वर्ष या उससे कुछ समय अधिक समय के लिए किया जा सकता है मूले इतना अधिक नहीं होता जैसे कपड़े फ़र्णीचर आदी तो अर्द टिकाव वस्तू है वह होती है जो एक वर्ष या उससे थोड़ा टाइम जादा तक चलती है और इनका जब हम पाचेस्ट करते हैं मूले इतना अधिक नहीं होता तो इसके एक्जामपल है कपड़ा और फ़र्णीचर नेक्स्ट है गैर टिकाव वस्तू है गैर टिकाव अत्वा एकल उप्योग वस्तू है जिनका क्यों एक ही बार उप्योग किया जा सकता है जैसे दूद डबल डोटी पेट्रोल एक्सेट्रा यह अर्दिटिकाव जिनका एक ही बार उसकी आज़े सकता है नेक्स्ट है सेवाई यानि सर्विसेज सेवाई वह हैं एबहुतिक वस्तू होती है जो मानविया उशक्ताव को प्रत्यक्ष रूप से संतुस्टी करती है जिसे डॉक्ट यह हमारी हमें सेवाई देते हैं तो यह हमारी सेवाउं में आ जाती है यह बहुत एक वस्तू होती है जो दिखाई नहीं देती है तो फ्रेंड्स यह है मेरी आज की वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजिए और मेरे चैन को सब्सक्राइब करना न बुले थैंक यू